आप अपना थोड़ा अपना फैमिली से सब को मिलाईए और अपने घर को दिखाईए यह जोपड़ी जिसमें मैं हमेशा से वीडियो बनाया करता हूँ फंस पेमेंड जो आपका आया था वो कितना आया था टोटल अर्निंग आज तक आपने यूटूब में कितना किया अभी तो हमने यूटूब से जो अभी तक पूरा इंकम किया है वह लगभा लगभा हाई अपसका फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है तो दोस्तों आज का भी ये वीडियो एक इंटरव्यू सेशन है यहां पर मैंने एक ऐसे गेस्ट को बुलाया है जिनके पास दोस्तों ज ज्यादा कुछ सुविदा ना होते हुए भी यहां तक कि इंटरनेट भी वहां पर इतना स्लो रहाता है कि मत ही बोलो तो आज की इस वीडियो पर उस गेस्ट को चलिए आप लोगे इंड्रीडूस करवाते हैं हलो मुके साहनी जी वेलकम है हमारे चैनल पर आपका नमस्ते बात की जा हमारे बारे में इंटर्डॉक्शन की तो मेरा नाम मुके साहनी और में यूपी के सिधार नगर जीले में मसिना खास नायमक गाउं में रहते हैं और बात की जाए पढ़ाई की तो हमने कलास 12 तक पढ़ाई किया है उसके बाद बहाद आर्थिक इस्तित्य हमारी उतनी सही थी तो हमने मजब़ूरन पढ़ाई छोडदिया था जर्च होने कर अब लेकिन आ अपका जैसे यह घर में कौन-कन है मम्मी है पापा है और मम्मी पापा भाई बहन मतलब दो बहन और तीन भाई पापा तो आपका जैसे आइडिया यूटूब पर आने का जैसे कैसे आगया पहले भाइव हम दो दोस्तों लोग वीडियो बनाते थे एक चैनल पर जो कि मतलब लगबग 2.5 साल पहले थे तो उस प सब्सक्राइब किये थे उसके बाद चला गया तो पहले जैसे आपका चैनल मैंने चेक किया तो देखा आप जो है पहले गेमिंग वीडियो भनाते थे देरे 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 आपने फिर यह मतलब ट्रैक कैसी चेंज हो गया कि ब्लॉगिंग करते हैं तो उस पर कुछ था नहीं मिल रहा था मतलब एक फ़ीडियो नहीं वाला बीडियो डाल यूट्यूप पर और वह वीडियो वायरल हो प्र लाग-तीन लाक यह पास-ब्यूज आगये हैं इसके बाद मैं फिरसे गेमिं 거지 लेटेट वीडियो वीडियो करने लगा लेखा कि गेमिंग से रिलेटेट ह्मारा कॉनटेंट है तो हंफिते पर में करना मतलब आपका इस्टोरी छ। मैं भी पहले यूटूब रिय दोस्तों वीडियो नहीं बनाता था आप लोगों पता ही होगा मैं भी पहले android phone का review वगरा किया करता था फिर जब मेरा भी चैनल monetize हो था ना तो मैंने एक video डाल दिया था कि मेरा चैनल monetize हो गया खुसी से अब वह video मेरा इतना अच्छा perform कर गया इतना अच्छा व्यूज आ गया फिर मैंने क्या कि फिर से मैं जैसे वीडियो बनाता था इसा ही बनाने लगा से मतलब मुकेश जी का जैसा ही मेरा भी श्टोरी है उसके बाद मेरा भी गूगल का पीन वगर आया फर्स्ट पैमेंट आया तो में वह सब का जब वीडियो बनाया तो वह सब वीडियो भी वाइरल होने लगा तब मेरा धिरे-धिरे मैंने भी ट्रेक चेंज़ करके यूटूब रिलेटेड वीडियो बनाना शुरू किया और मुकेश जी के साथ भी देखी सेमी चीज हुआ है यह पहले गेमिंग वीडियो बनाते दे गेमिंग वीडियो बनाते-बनाते क्या हुआ कि इनका एक मतलब की प्लाएंट अने लगा या फिर यूटूब से रिलेटेड जैसे मोनोटाइज होगिया गुगल का पीन आ गया तो वह सब से रिलेटेड जब यह वीडियो बनाय तो वह सब वाइरल हो गया तो इनोंने क्या क्या कि दिरे-दिरे फिर से वह व्लॉगिंग वाला ट्रेक पकड़ ली मतलब वो समझ गये कि आप हमारे चैनल पर ओडियन्स उस परकार का आ गया है वह ऐसे ही वीडियो देखना लोग पसंद कर रहे हैं तो वह दिरे-दिरे अपने ट्रेक को चेंज कर लिए त कि मैंने बताया था कि कैसे इन्होंने आइपन को मतलब खू करके वीडियो बनाए था तो मैंने उसके चाहिए यूटुब says कि यूटूबब तो अभी आप यूटूब से उसे पैसा व अगरे कमा रहे है ता अ अभी ऑठी ह pagira मरेदे पापा पर करते हीं कि टोड़ कअ नहीं पिता जी तो काम करते ही हैं है आभी फोन लेने क्योंकि सब कुछ आपको पता है बहुत है नहीं करते हैं तो आपना फोन जो है ना कैमरा वाला फोन वो फोन अपने हाथ पर उठा लिए जैसे व्लॉगिंग करते हैं और अपना थोड़ा अपना फैमली से सब हमेसा से वीडियो बनाया करता हूं और यह बगल में जो घर है है यहां पर देख सकते हैं यहाइज हमारे घर हमारी मम्मी जी कुछ बोलो नमस्दे करता मदल भाइया मतलों हिंदी नहीं जानती हैं गाउं में ही रहती हैं तो गाउं भासा दियाती हुआ में पिता ची चोकि मतलब दियात में रहती है उर कही पर भी भाहर नहीं कहीं है और पढ़ाई- analysis नहीं हिना पढ़ा ही दो दोस्तों आप लोगों ने मुंकेश का घर देख लिया इनसे feder भी मिलिया आप आप लोग को क्या लगा देख करके कैसा इनका घर है मकान देखें आप कितना कच्छा वाला मकान है उतना कुछ रिसोर्सेज भी नहीं है इंटरनेट का भी वहाँ पर प्रोबलम चलता है क्योंकि गाओं पड़ता है लेकिन फिर भी इन्हों आया था और यह कौन सा साल में पिछले साल पिछले साल तो आपको यूटूब करने के बाद कितना टाइम लग गया फर्स्ट पेमिंट आने में लगभाग 11 महिने के आसपास हाँ जनूरी में हमने स्टाट किया था तो दिसंबर में आया यानि की लगभाग एक साल कह सकते हैं एक साल लगभाग लगा ना तो दोस्तों यह चीज मैंने इसलिए इनसे यह सवाल किया आप लोगों मैं बताना चाहूंगा देखे यूटूब पे तुर 1000 गंटा कंप्लेट कर लेना है एक मुक्त्र यहां हुटूब से चैनल waż मॉनटाइज हो जाओ काम कर रहे हो तो काम करते रहो रेगुलर हार मत मनना कब आपका किस्मत बदलेगा इसका गैरेंटी कोई नहीं दे सकता कोई जानता भी नहीं ठीक है कब वीडियो बगर वाइरल हो जाता क्या हो जाता है अब मुगस जी एक सवाल आपसे यह रहेगा कि टोटल अर्निं अगर कोई दिक्कत ना हो सुनिन एक काम कीजिए आप किलियर मत बताइए आप बता सकते हैं मतलब लगभग में कितना हुआ होगा तो भाइया हमने यूटूब से जो अभी तक पूरा इंकम किया है वो लगभभभभभ में बताऊं तो अभी मैं देख कर बताऊं तो अगर उसको जोड़ेंगे तब लेकिन हमें जो मिल चुका आगर उसको जोड़े जीतना हमें सिगंड पैमेंट मिला उसके बाद भाइया लगभभग सत्तरस्ति हजार लगभग तो चलिए बहुत अच्छा कासा यूटूब पे अर्निंग है और मुगेश जी अभी जश्ट फ्सके बाद चसेशन कम्ःशन चाहिक बहुत मैं तो फूटर से नहीं जान तो घर पी नहीं आएक ठीज बाएक भी नहीं वर घषार इकमार फ्वेड़े, लेने का अभी तो कोई उससे ज्यादा पलान नहीं है कि बाइक लेने का बाद में जरूर सोचेंगे अगर सपोर्टर हीगा लोग का तो और आपको एक मोबाइल भी लेना है तो जरूरी है तो अब एक चीज बता दो लास्ट क्वेश्चन यहीं है कि लोग जानना चाहते हैं क कि आपका चैनल मतलब ग्रोग मतलब क्यूं वह गया आपको क्या लगता मतलब या पिर किया कारण था कि आपका चैनल ग्रोग हुआ लोग आपको देखना पसंत करते मैं भईया सच बता रहा हूँ पहले तो मैं दो जन एक चैनल पर वीडियो बनाते थे तो कुछ नहीं हुआ मेरे से कुछ नहीं हो सकता किसी भाई का हो जाए दो जन बनाए लेकिन मेरे हिसाब से अगर मेहनंत करना चाहिए तो अखेले खुद के दंपई करना चाहिए जो कि मेरे को जो पसंद था मैंने वही दिखाया जो लोगों ने पसंद किया मैंने उनको वही दिखाया और डेली के डेली मैंने भाई अपलोड किया वीडियो और सच बता रहा हूं भाईया मैंने एक दिन देखा 365 मतलब 365 दिन जब हमारे चैनल पर complete हो गए मतलब एक साल हो पड़े यही जरिया वही है मेरे को ऐसा लगता है एक दम आपने परफेक्ट बात बोला है मैं भी हमेंसा अपने वीडियो में आप लोगों बताता हूं जितना ज्यादा मेहनत करोगे आपको फल भी उस हिसाब सही मिलेगा और मुकेश जी का क्वालिटी यहीं है कि इन्हों का फ्यूचर इनका आप लोगों ने सुना फ्यूचर प्लैनिंग क्या है कि इनको एक साइकल लेना है देखिए अभी बढ़ा बहुत कुछ सपना नहीं रखें एक साइकल पर लेना है जिससे यह मार्केट जा सके आ सके कुछ अपना काम कर सके डेली का दिन चरिया और साथ ह इनको अभी एक फोन भी लेना है क्योंकि ब्लॉगिंग में क्वालिटी वगरा थोड़ा बढ़ाना होगा कि इनका फोन पूराना हो गया है तो हैंग वगरा कर रहा है तो मुखेशी से बात करके आज की इस वीडियो में इतना अच्छा लगा लोग काफी जादा मॉटिवे आपने वीडियो में कमेंट कर दिया उपर से आपने लिए वीडियो बनाकर बनाकर चैनल पर डाल दिया तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात भैया कि मतलब एक जो द्यात में लड़का रहता जिसको आसपास पोड़ोसी सब लोग पागल कहते थे आज वही लड़का को इतने बड़े भाईया ने मतलब फोन लगाया बात किया इतनी सारी बाते हुई मैंने सपने में भी नहीं सचा था दोस्तों भाईया कि हमारे भी ऐसे दिना सकते हैं और सब्सक्राइब करना चाहिए और आगे बढ़िए बाकि पॉब्लिक सपोर्ट आपको जरूर करेगी क्योंकि आ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना साथ ही मुकेश जी का भी चैनल में ने मैंसन कर दिया जाकर के चेक आउट कर सकते हैं एंड चलिए आज के लिए तना ही तब तक लिए जैहिन वंदे मातरम